प्रिय विद्यार्थियों, आप लोग का स्वागत है आपके ये अपने channel S R S classes में। आज मैं आप लोग को क्लास इलेवेंथ का जो इंग्लिश का पोएट्री का दसवां चैप्टर है और अंतिम चैप्टर है the Palanquin bearers, इसका हिंदी एक्सप्लेनेशन बताने वाला हूँ, जो कि कंपोज किया गया है Sarojini Naidu द्वारा। और मैं आपको बता दूं कि Sarojini Naidu को ही नाइटिंगेल ऑफ इंडिया कहा जाता है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आखिर ये चैप्टर किस पर आधारित है। तो ये इस चैप्टर में जो Sarojini Naidu हैं पोएटेस, इन्होंने बताया है कि जो पालकी ले जाने वाले होते हैं वो पालकी को एक स्थान से दूसरे स्थान तक कैसे ले जाते हैं। आज तो कार का ज़माना हो गया है, तो आजकल दुल्हनें कार से आती हैं, लेकिन पहले क्या था, पहले हम लोग के पास इतने संसाधन ना थे तो पालकी में दुल्हनें आती थीं। तो उसी समय का Sarojini Naidu ने बहुत ही बढ़िया वर्णन किया है कि उस समय पालकी ले जाने वाले दुल्हन को अर्थात पालकी को एक स्थान से दूसरे स्थान तक कैसे लाते थे। तो चलिए प्रिय विद्यार्थियों, बिना समय गवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लाइटली ओ लाइटली, धीरे धीरे, we bear her along, हम पालकी को लेकर अपने साथ चलते हैं। बियर मतलब ले जाना, एलांग मतलब साथ, और लाइटली मतलब धीरे धीरे। Lightly O lightly we bear her along, धीरे धीरे हम पालकी को लेकर अपने साथ चलते हैं। जो हम है, वी का यूज हुआ है पालकी ले जाने वाले के लिए। सी स्वेज, स्वेज मतलब हिलती है, वह सी स्वेज वह हिलती है, लाइक ए फ्लावर एक फूल की तरह, in the wind of our song हमारे गीत रूपी हवा में। तो इस लाइन के कहने का टोटल निष्कर्ष मैं आपको बता दूं, she sways like a flower in the wind of our song, वह एक फूल की भांति हिलती है हमारे गीत रूपी हवा में। इसका मतलब ये हुआ फ्रेंड्स कि जो पालकी ले जाने वाले हैं वे कहते हैं कि जब पालकी लेकर वो गीत गाते हैं, गीत गाते चलते हैं, तो वो पालकी ऐसे हिलती है जैसे हवा के चलने पर फूल हिलते हैं। She skims like a bird on the foam of a stream, skim मतलब फुदकना और फोम मतलब झाग और स्ट्रीम मतलब धारा। सी स्कीम वह ऐसे फुदकती है like a bird on the foam of stream, जैसे कि एक चिड़िया नदी की धारा के झाग पर फुदकती है। अर्थात इस लाइन का मतलब है she skim like a bird on the foam of stream, पालकी ऐसे फुदकती है जैसे कि जो चिड़िया है वो नदी के झाग पर आती है और चोंच मारकर ऊपर चली जाती है। She floats like a laugh from the lips of a dream, floats मतलब हिलना, हवा में हिलना डुलना, और लाफ मतलब हंसना, और लिप्स मतलब होठ, और ड्रीम, ड्रीम मतलब सपना। सी फ्लोट्स वह हवा में ऐसे हिलती डुलती है A laugh from the lips of a dream, जैसे होठों से हंसी निकलती है स्वप्न में। She floats like a laugh from the lips of a dream, वह ऐसे हिलती डुलती है हवा में जैसे कि स्वप्न में होठों से हंसी निकलती है। Gaily O gaily we glide and we sing, gaily मतलब प्रसन्नतापूर्वक, गैली ओ गैली प्रसन्नतापूर्वक, we glide हम पालकी को उठाते हैं, एंड we सिंग तथा गाते हैं। Gaily O gaily we glide and we sing, हम पालकी को उठाते समय प्रसन्न होते हैं तथा गीत गाते हैं। We bear her along, हम उसे ऐसे लेकर चलते हैं, like a pearl on a string, जैसे धागे पर लटकाया गया मोती हो। प्रिय विद्यार्थियों, बियर मतलब ले जाना और पर्ल मतलब मोती और स्ट्रिंग मतलब लटकाना। We bear her along like a pearl on a string, हम उसे इस प्रकार लेकर चलते हैं जैसे धागे पर लटकाया गया मोती हो। सॉफ्टली धीरे धीरे, ओ सॉफ्टली बड़ी ही कोमलता के साथ, we bear her along, हम उसे लेकर अपने साथ चलते हैं। बियर मतलब ले जाना और एलांग मतलब साथ। She hangs like a star in the dew of our song, hangs मतलब लटकना, स्टार मतलब तारा और ड्यू मतलब ओस। शी हैंग्स वह लटकती है, लाइक ए स्टार एक तारे की तरह, in the dew of our song हमारे गीत से उत्पन्न हुई ओस में। She hangs like a star in the dew of our song, वह हमारे गीत से उत्पन्न हुई ओस में एक तारे की तरह लटकी होती है। She springs like a beam on the brow of the tide, spring मतलब उछलना और बीम मतलब प्रकाश की किरण और ब्रो ऑफ the Tide मतलब समुद्र के ऊपर उठती लहरों पर। सी स्प्रिंग वह उछलती है, लाइक ए बीम प्रकाश के किरण की तरह, on the brow of the tide समुद्र के ऊपर उठती लहरों पर। She springs like a beam on the brow of the tide, वह समुद्र के ऊपर उठती लहरों पर प्रकाश की किरण की तरह उछलती है। She falls like a tear from the eyes of a bride, falls मतलब गिरना, टीयर मतलब आंसू, आइज मतलब आंखें और ब्राइड मतलब दुल्हन। शी फॉल्स वह, वह नीचे आती है, like a tear from the eyes of a bride, जैसे दुल्हन की आंखों से आंसू की तरह।
फिर एक बार रिपीट करें, she falls like a tear from the eyes of a bride. वह ऐसे नीचे गिरती है अर्थात नीचे उतरती है जैसे कि दुल्हन की आंखों से आंसू नीचे गिरते हैं। पालकी कैसे उतरती है? पालकी ऐसे उतरती है जैसे दुल्हन की आंखों से आंसू नीचे गिरते हैं। Lightly O lightly we glide and we sing. Lightly धीरे धीरे, ओ लाइटली बड़ी ही मधुरता के साथ, we glide हम उसे लेकर चलते हैं पाल अर्थात पालकी को, एंड we sing तथा गीत गाते हैं। Lightly O lightly we glide and we sing, हम धीरे धीरे तथा बड़ी ही मधुरता के साथ पालकी को लेकर चलते हैं तथा गीत गाते हैं। We bear her along like a pearl on string, हम उसे इस प्रकार लेकर चलते हैं जैसे धागों पर लटकता हुआ मोती हो। फिर एक बार रिपीट करें, we bear her along like a pearl on a string, हम उसे इस प्रकार लेकर चलते हैं जैसे धागे पर लटकता मोती हो। तो फ्रेंड्स मैं आशा करता हूं कि आप लोग को ये चैप्टर समझ में आ गया होगा।